हमने अभी तक फाइनल अकाउंट में क्या कर लिया सर फाइनल अकाउंट के लिए हमें ट्रेडिंग अकाउंट का नॉलिज होना जरूरी है प्रॉफिट एंड लॉस का होना जरूरी है और बैलेंच शीट का ट्रेडिंग अकाउंट में सर जो बनाने के लिए आपको डायरेक् सर फैक्टरी से पी एंडल अकाउंट के लिए आपको इंडारेक्ट एक्समेंस का पता होना जरूरी है जो के रिलेटेड होता है हमारा ऑफिस से बैलेंस शीट में हम एसेट और लाइबलिटी को लिखते हैं इसके बाद हमने क्या देखा था सर इसके बाद हमने देखा था लॉस ट्रेड इंडल बनाने का परपस क्या है या तो आб यहां से नेट लोगे या फिर नेट लॉस निकाल लोगे इससे नेट प्रॉफित और नेट लोज को लेके जाओगे आप बैलेंस शीट के अंदर सर अगर प्रॉफित आया तो बैलेंस शीट के यजडिनमे एड हो पूरानी बुक अगर लेते हो अपने सीनियर से तो पूरी साल परिशान रो गया आप साल तो नहीं खेर दो ही मैने बचिये हैं आपके पास सर आज देखेंगे हम मेजर टॉपिक है हमारा अजस्मेंट पोस्ट डेटिट चेक वगरा देख लिया था आज करेंगे हम अजस्मेंट सर इसको इतना संभालगे करना है आपने और इस तरीके से करना है कि एक्जाम के टा आजहेतं हैly आपको kraut करने वाला है सर प्रश्मेंट के अंदर अभर बाते या तो GST के साथ होगा या विदाव घी स्टी क्योंकि आपके पलिश पर बैटिथ करने वालें जो लिए-स ओके नहीं आया नहीं ए-ट नैशनल एजूके पॉलिशी कह लो जो आया हुआ उनका यानि उनका यही परपस है कि बच्चों को हम वर्सटाइल करेंगे यानि उनका एजुकेशन इस तरीके से हम एक्सपेंड करने वाले के उसको हर चीज के नॉलेज दी जाए तो जो स्कूल का माहूल था सर वो बिल्कुल अलग था और कॉलेज का माहूल बिल्कुल अलग होने वाला है पढ़ने में तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम अड्जस्मेंट अड्जस्मेंट नमबर वन कि अगर अड्जस्मेंट कराने का देखो पढ़ने का तरीका क्या रहेगा अगर मैं कुश्चन नमबर बन करा दूं वन तो वैसे चलिए सब्चलिए सब्चलिए सब्चल आड्जस्मेंट नंबर वन हमारा है हुगा किस चीज़ पर होगा सर्थ स्टॉक के उपर और बेसिकली क्लोजिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की बात करूँ सबसे पहले एक कॉंसेप्ट समझ लेते हैं वाट इस अडजस्मेंट सर वाट इस अडजस्मेंट ठीक है पहले समझ लेते हैं फिर अपलाई करेंगे यह हमने बनाया ट्राइल बैलेंस अब आप सबको पता होना चाहिए सर जो ट्राइल बैलेंस बन रहा है वो कहां से बन रहा होगा यह हमने बनाया ट्राइल बैलेंस ठीक है न ट्राइल बैलेंस से पहले मैंने क्या किया सर सबसे पहले मैंने किया जर्नल, जर्नल के बाद किया मैंने लेजर जैसे ही जर्नल और लेजर किया तो लेजर की हमने जो टोटलिंग था उस टोटलिंग को हम यहां पे धीरे-धीरे लिखते गया जिसका नाम दे दिया गया लेकिन कुछ I doubles हम भूल जाते हैं सर लिखते लिखते हमें याद नहीं रहा हूँ मैंने क्लोजिं i इसके अंदर कुछ गलतियां रह गया यह उन लिखना भूल गए जैसे की outstanding salary लिखना भूल गए जैसे की प्रिपेट तो जो गलतियां होगी उनको कहां लिख देंगे हम बाहर अगर आपको एक trial मिलता है और उसके trial balance के बाहर कोई में आया होगा ज्रेजर के लास्ते से trial balance में गया होगा इसका मतलब double entry के साथ गया है adjustment तो हम करना ही भूल गया है complete omission में चल रहा है तो क्या इसका journal हुआ होगा नहीं हुआ होगा क्या आगे का काम हुआ नहीं हुआ तो इसलिए हमारा adjustment की भी कितनी entry करेंगे तो rectify हो जाए दो यानि हर एक adjustment के साथ दो entry होगी एक क्या होगी debit और एक होगी credit होगी normally वाली तो जो ट्राइल बैलेंस के बाहर गीवन होता है उसे क्या बोलेंगे हम अड्जस्मेंट बोलेंगे और जो ट्राइल बैलेंस के अंदर गीवन होगा उसे हम नॉर्मल एंट्री बोलेंग और ट्राइल बैलेंस के अंदर जो होगा उसकी पोस्टिंग करेंगे स्रिफ और सर closing stock दो जगए देखने को मिल सकता है सर एक हो सकता है आपको trial balance में देखने को मिले और हो सकता है आपको कहां देखने को मिले adjustment में हो सकता है trial balance में देखने को मिले या फिर हो सकता है आपको देखने को मिले कहां पर adjustment में सर adjustment का मतलब आपके दिमाग में clear हो रहा है कि adjustment कहां पर trial balance के बाहर है ना यह trial balance के अंदर बाहर होगा सर अगर आपका मिलता है यहां just trial balance में तो सर ट्राइल बैलेंस वाले के कितनी एंट्री करते हैं एक एंट्री अगर ट्राइल बैलेंस में निकला आपका तो सिर्फ कहां ले जाएंगे only यह जाएगा सिर्फ और सिर्फ बीएस लिख रहा हूं balance sheet को कहां चला जाएगा सर यह balance sheet और सर balance sheet में भी कहां लेके जाओगे सर बस इसको asset में लिखना है कहां लिखना है हमें assets में लिखना है क्योंकि closing stock का nature होता है हमारा assets लेकिन अगर adjustment में मिला तो सर adjustment में एक चेके से बात नहीं बनेगी adjustment में मिला तो कितनी जगह लिखनी पड़ेगी आपको सर दो जगह लिखनी पड़ेगी सर दो जगह कहां कहां लिखनी पड़ेगी वो देख लेते हैं सर दो जगह लिखना पड़ेगा आपको एक तो लिखना पड़ेगा ट्रेडिंग अकाउंट में तो ट्रेडिंग अकाउ जिसको हम क्या बोलते हैं जिसको हम भाइय venvel भी बोलते हैं कर जिसको हम लिखोगे संप्र में पूरा ही लिख देता हूं क्यूंकि यह मिरको नोट और डेता हूं किताब में भी डालने हैं बैलेंस शीट में यह आ जाएगा बैलेंस शीट में सर बैलेंस शीट में कहा आएगा सर सर बैलेंस शीट के अंदर यह आएगा हमारा एसेट साइड बैलेंस शीट में कभी भी डैबिड और क्रेडिट नहीं होता है बैलीन शीट में या तो होता है एसेट साइड में आपके साथ प्लोजिंग इन ट्राइल में तो कहां ले जाएंगे शिर्फ और बैलेंशाइट में चला जाएगा कहां चले जाएगा ट्रेडिंग के credit side में और balance sheet के asset side में पिछला question देखिए आप पिछले question के अंदर closing stock था ये था closing stock इसलिए मैंने इसे कहा लिखा अब बताईए ये adjustment का part है closing stock या without adjustment है ये क्योंकि ये trial balance के कहा है पिछली class के अंदर हमने देखा था ये closing stock sir इस closing stock को हमने यहां लिखा था और एक हमने कहां लिखा था assets में दो जगा entry हम करके चले थे मैंने बोला था debit हो और credit होगा तो debit होगा और credit होगा तो आप ध्यान से देखिए मैंने credit तो लिख दिया और asset side में लिखा तो asset side का मतलब ये क्या हो रहा है हमारा एक तरीका से देखा जाये तो यह debit ही हो रहा है तो एक तो credit में चला गया और एक debit में चला गया यानि हम accounting rule को अच्छे से follow कर रहे हैं समस्या तब आती है note problem तब create हो जाता है हमारा जब आपको closing stock का दो value given है when market value और market value को हम कहते हैं realizable value when market value या फिर realizable value and book value या फिर हम बोल सकते हैं cost price बोत हर given जब दोनों दे दिया जाए ऐसे situation में क्या होगा सर ऐसे situation में इसका answer हो जाएगा अगर दो value given होगा तो always taken always taken whichever is lower as per accounting standard to एक्जाम्पल देखिए सर मान लो closing stock आपको adjustment में given है भले ही adjustment में given हो चाहे आपका trial में given closing stock given है आपका मान लेते हैं closing stock आपको given है 40,000 और इसके bracket में लिख दिया गया सर market price जिसको मैं MB बोल रहा हूँ ठीक है market value बोल दो या market price market price 60,000 तो बच्चा confused हो जाएगा सर आपने ये तो बता दिया कि closing stock trading में आएगा और कहा आएगा balance sheet में लेकिन closing stock की तो दो-दो amount दिख रहे तो हमें कौन सा लेना है तो accounting standard 2 कहता है भाईया confused मत हो दोनों में से जो कम होगा वही लेना है always तो सर यहां पर दोनों में से कम कौन सा है closing stock का 40 या 60 40 तो आपने लेना है 40 तो इसका answer क्या हो जाएगा सर 40,000 सर एक और example हो जाए चलिए एक्जाम्पल नमबर टू क्लोजिंग स्टॉक क्लोजिंग स्टॉक आपको दे रख है मैंने 50,000 market value 30,000 तो अब कौन सा लेंगे हम very simple 30,000 क्यूंकि rule के इसाब से whichever is lower का मतलब जो दोनों में से कम है ऐसा कभी मत समझना कि जितने का खरीदा है वही लिया जाएगा या फिर जितना market में बिख सकता है उतने का होगा दोनों चीज़े possible आपको इसके according लेना होगा कोई दिख्कत यहाँ था कोई परिशानी समझ मैं adjustment number one हो जाता है हमारा done